मेरे घर में एक बेटी ने जन्म लिया है, लेकिन मैं चाहता हूं कोई ऐसी इंश्योरेंस पॉलिसी या कोई ऐसा insuranceadvisor जो आकर मेरी newborn baby के लिए, मेरी बेटी के लिए एक ऐसा प्लान बताए जो प्लान बेटी के फ्यूचर के लिए, बच्चे की पढ़ाई के लिए और बेटी की शादी के लिए मुझे उस टाइम पर पैसा मिले जब मुझे पैसे की ज़रूरत हो। काफ़ी दिनों से सर्च कर रहा हूं लेकिन कोई ऐसा एडवाइज़र नहीं मिल पा रहा है और ना ही कोई ऐसी इंश्योरेंस पॉलिसी मिल पा रही है जो इंश्योरेंस पॉलिसी मुझे मेरे बच्चे के फ्यूचर के लिए काम आए। मैं कंफ्यूज हो जाता हूं। तो अगर आपके साथ में भी ऐसी प्रॉब्लम आती है या आपका इंश्योरेंस कस्टमर आपको कॉल करता है कि मुझे ऐसी पॉलिसी चाहिए जो मेरे newborn baby के लिए हो, तो आप उसके पास जाकर उसको कौन सी पॉलिसी बताएं, किन पॉलिसी के बारे में आप डिस्कस करें, किन बातों के बारे में आप डिस्कस करें, आज की इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है which is the best policy in lic for newborn baby. जब घर में बच्चे का जन्म होता है तो हर एक माता-पिता पहले से ही प्लान करते हैं कि बेटी होगी तो बेटी की पढ़ाई के लिए और बेटी की शादी के लिए इतना पैसा हमारे पास होना चाहिए, और अगर बेटा होगा तो भी बेटे की पढ़ाई के लिए हमारे पास इतना पैसा होना चाहिए ताकि हम बच्चे को अच्छी शिक्षा दे पाए। तो एक insuranceadvisor तभी अपने कस्टमर को सही पॉलिसी गाइड कर सकता है जब उसको पता होगा कि बच्चे के फ्यूचर के लिए किस टाइप की रिक्वायरमेंट पड़ती है, बच्चे की पढ़ाई के लिए किस टाइम पर पैसे की ज़रूरत पड़ती है और क्या-क्या बेनिफिट पॉलिसी में होने चाहिए। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना है, वीडियो पूरा लास्ट तक देखना है आपको। और अगर आप एक कस्टमर हैं और आप भी अपने newborn baby के लिए कोई इंश्योरेंस पॉलिसी सर्च कर रहे हैं तो भी आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि आज इस वीडियो में आपको वो कुछ पॉइंट्स मैं बताने वाला हूं जो पॉइंट्स शायद आपको बहुत कम लोग बताएंगे उन पॉइंट्स के बारे में। तो चलिए आज इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। और जो भी दर्शक पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े हैं, हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साइड में जो बेल आइकन है उस पर जाकर नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट करें। और जो दर्शक हमारी वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए। आज हम बात करते हैं कि कौन सी बेस्ट पॉलिसी होगी lic में newborn baby के लिए। दोस्तों, newborn baby, जब घर में बच्चा जन्म लेता है तो हर एक माता-पिता प्लान करता है कि कोई ऐसी पॉलिसी हो जिसमें बच्चे के फ्यूचर के लिए पैसा मिले। अब मार्केट में दो तरीके की पॉलिसी होती है, लेकिन आप लोगों को पता नहीं होता है और आप गलत पॉलिसी का चुनाव कर बैठते हैं। पहली पॉलिसी होती है जिसमें इंश्योरेंस कवर बच्चे का होता है, यानी कि फादर का इंश्योरेंस कवर नहीं होता है, बच्चे का इंश्योरेंस कवर होता है। दूसरी पॉलिसी होती है जिसमें बच्चा बेनिफिशियरी होता है और इंश्योरेंस कवर फादर का होता है। अब आप देखिए कि आपके लिए कौन सा प्लान बेस्ट है।
ये बात आपको शायद नहीं पती पता होगी अभी तक, ना ही किसी ने आपको ये बात बताई होगी कि बच्चे का इंश्योरेंस कवर वाली एक पॉलिसी होती है और दूसरी होती है जिसमें बच्चा बेनिफिशियरी होता है और फादर का इंश्योरेंस कवर होता है। अब दोनों के पर्पज ही अलग अलग हैं। बच्चे का इंश्योरेंस का मतलब ये हुआ कि अगर कल इन बिटवीन पॉलिसी पीरियड के बीच में बच्चे के साथ में कुछ दुर्घटना, कुछ मिसहैपनिंग हो जाती है, तो बच्चे के ना रहने पर, बच्चे की मृत्यु होने पर पूरा पैसा फादर को मिल जाएगा। दूसरा होता है जिसमें फादर का इंश्योरेंस कवर होता है, बच्चा बेनिफिशियरी होता है। उसका पर्पज होता है कि फादर ने बच्चे के फ्यूचर के लिए प्लान लिया है कि कल अगर भगवान ना करे फादर के साथ में कुछ मिसहैपनिंग हो जाती है और फादर अपने बच्चे के साथ में नहीं रहता है, तो उस केस में फादर के ना रहने पर भी बच्चे की पढ़ाई के लिए, जो बच्चे के फ्यूचर के लिए फादर ने प्लान किया था, वो पैसा फादर के ना रहने पर भी एलआईसी उसको दे। तो ये दोनों जो तरीके के प्लान्स हैं, दोनों में बहुत फर्क है, दोनों के पर्पज ही अलग-अलग है, बट आपको ये जानकारी कोई देता नहीं है और आप गलत पॉलिसी का चुनाव कर बैठते हैं। तो आप सभी insuranceadvisor जब भी अपने कस्टमर के पास जाते हैं, आपका कस्टमर जब आपसे पूछता है कि कौन सी पॉलिसी लेनी चाहिए, तो आप अपने कस्टमर को ये बात ज़रूर बताएं। और अगर आपको नहीं पता थी ये बात, तो मैं चाहता हूं कि आप सभी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि क्या आप ये बात जानते थे कि दो तरीके की पॉलिसी होती है जिसमें एक में बच्चे का इंश्योरेंस होता है और एक में फादर का इंश्योरेंस कवर होता है। हम बात कर लेते हैं, देखिए बच्चे की पढ़ाई के लिए आज जिस तरीके से महंगाई बढ़ रही है, इन्फ्लेशन रेट जिस तरीके से बढ़ रहा है, उसको देखते हुए फ्यूचर में आज से 15 साल के बाद, 20 साल के बाद, 25 साल के बाद जितना पैसा पढ़ाई के लिए आज चाहिए तो उतना पैसा तो नहीं चाहिएगा, उससे तो कहीं ज़्यादा पैसा चाहिएगा। क्योंकि आप देखिए आजकल जिस हिसाब से इन्फ्लेशन रेट बढ़ रहा है, आज से 20 साल पहले जो गैस सिलेंडर के दाम 100 रुपये, 150 रुपये हुआ करते थे, आज वो हज़ार बारह सौ रुपये, ग्यारह सौ रुपये का गैस सिलेंडर आ रहा है। इसी तरीके से पेट्रोल के दाम आज से 10 साल 15 साल पहले हुआ करते थे, आज कहाँ पर पेट्रोल के दाम पहुँच चुके हैं। इसी तरीके से दोस्तों मेडिसिन, पढ़ाई के जो खर्चे होते हैं, पढ़ाई के लिए जो पैसा चाहिए होता है, आज अगर 10 लाख लगते हैं तो आज से 20 साल के बाद वो 30 लाख रुपए लगेंगे। तो आपको अभी से बच्चे के फ्यूचर के लिए प्लान करना होगा, आज से ही अभी से आपको सोचना होगा कि आज से 20 साल के बाद मेरे पास 30 लाख रुपए होने चाहिए ताकि मैं बच्चे को अच्छी शिक्षा दे पाऊं। लेकिन कैसे वो हो पाएगा? क्या हम एकदम से इकट्ठे 30 लाख रुपए का अरेंजमेंट कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। उसके लिए हम कहीं ना कहीं अपनी ज़रूरत, जो हमारी ज़रूरत है, उनमें कटौती करके बच्चे के लिए कुछ सेविंग कर पाएंगे, बच्चे के लिए थोड़ा-थोड़ा पैसा जोड़ पाएंगे।
जब हम जॉब स्टार्ट करते हैं तो हमारी इनकम एकदम से एक लाख रुपए नहीं होती है। शुरू में कोई दस हज़ार से जॉब स्टार्ट करता है, कोई पंद्रह हज़ार से करता है, कोई बीस हज़ार से स्टार्ट करता है। धीरे धीरे जैसे जैसे experience बढ़ता जाता है उसी तरीके से इनकम भी बढ़ती जाती है। लेकिन पहले हमारा गुजारा दस हज़ार में हो रहा था, इनकम बीस हज़ार हुई तो बीस हज़ार में गुजारा हो रहा है, सेविंग तब भी नहीं हो पा रही है। सैलरी बीस हज़ार से पचास हज़ार हो गई है तब भी गुजारा ही हो रहा है, तब भी सेविंग नहीं हो पा रही है। और आज इनकम एक लाख हो गई है तब भी गुजारा ही हो रहा है, तब भी सेविंग नहीं हो पा रही है। तो इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि आप अपनी इनकम में से अगर पहले ही कुछ ऐसी सेविंग अमाउंट निकाल के साइड रख दें ताकि आपको एक लाख रुपए की जो इनकम आई, जो सैलरी आई, उसमें से दस हजार रुपए आपके ऑटोमेटिक बच्चे के नाम से सेव होते रहें। यानी कि आपने ईसीएस लगा दिया कि एक लाख की जो मेरी सैलरी आएगी उसमें से दस हजार रुपए मेरे बच्चे के नाम से सेव होते रहें साइड बाय साइड। तो आपके पास बचे कितने? नाइन्टी थाउजेंड। तो उस नब्बे हजार में से ही आप खर्चे करेंगे। लेकिन ऐसा बहुत कम लोग सोचते हैं। हम फ्यूचर के बारे में सोचते ही नहीं है। आज हम जितनी भी इनकम आती है वो इनकम हमारी रोज खर्च होती रहती है। कभी-कभी तो ये होता है कि सैलरी आने से पहले ही हमें लोन लेना पड़ जाता है और फिर किस्त बन जाती है। Mobile, smartphone, LED TV, fridge, refrigerator, घर, हर चीज ईएमआई पर चलती जा रही है। सबसे पहले हम समझते हैं कि पॉलिसी लेते समय हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, हम बच्चे के फ्यूचर के लिए प्लान कर रहे हैं, यानी कि हमारा छोटा बेबी है, newborn baby है, हम बच्चे के फ्यूचर के लिए प्लान कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमें ध्यान क्या रखना है, जब भी हम कोई पॉलिसी लें तो हमें यह देखना है कि उस पॉलिसी में प्रीमियम वेवर बेनिफिट का ऑप्शन जरूर हो। प्रीमियम वेवर बेनिफिट क्या होता है मैं आपको बता देता हूं। जैसे बच्चे के नाम से पॉलिसी ली है हमने, बच्चे का इंश्योरेंस कवर है, बच्चे के नाम से पॉलिसी ली है, फादर प्रपोजर है पॉलिसी में। अगर इन बिटवीन पॉलिसी पीरियड के बीच में फादर के साथ में कुछ मिसहैपनिंग हो जाती है, क्योंकि अर्निंग पर्सन कौन है फैमिली का? फादर। फादर पैसा कमाता है। अगर फादर अपने परिवार के साथ नहीं रहा तो आगे प्रीमियम कैसे जाएंगे, कौन प्रीमियम पे करेगा? तो इसके लिए हम प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर लेते हैं। तो जब भी आप कोई स्पेशल चिल्ड्रन प्लान लें तो उसमें प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर जरूर लें। इसका मतलब ये हुआ कि अगर इन बिटवीन कभी भी पॉलिसी पीरियड के बीच में फादर की मिसहैप, फादर के साथ में मिसहैपनिंग हो जाती है तो उस केस में आगे के जितने भी प्रीमियम बचे हुए थे वो सारे प्रीमियम माफ हो जाएंगे। कोई भी पैसा बच्चे को या फैमिली को पे नहीं करना पड़ेगा, सभी प्रीमियम माफ हो जाएंगे। और जो बेनिफिट मिलना होता है, जो बेनिफिट मिलेगा, अगर मनी बैक है तो मनी बैक मिलेगा, और अगर लमसम पैसा मिलना है तो लमसम पैसा बच्चे की पढ़ाई के लिए उस टाइम पर मिलेगा। तो पहले आपको ध्यान रखना है कि आपको प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर जरूर लेना है पॉलिसी लेते समय। दूसरा आपको ध्यान क्या रखना है, आज के हिसाब से आप देखिए कि आज अगर मेरे को बच्चे को एमबीए करानी है तो आज एमबीए कराने के लिए कितना पैसा खर्च हो रहा है।
और आपका जो फाइनेंशियल एडवाइजर आपके पास आएंगे, फाइनेंशियल कंसल्टेंट आपके पास आएंगे, आप उनसे डिस्कस कीजिए या वो आपको बताएंगे कैलकुलेट करके कि सर अगर आज 10 लाख रुपए पढ़ाई में खर्च हो रहे हैं तो आज से 20 साल के बाद अगर 6% का इन्फ्लेशन रेट बढ़ता है या 6.5% का इन्फ्लेशन रेट बढ़ता है तो उस हिसाब से आपको इतना पैसा चाहिए होगा उस टाइम पे। तो यानी कि बच्चे के फ्यूचर के लिए आपको आज ही सोचना पड़ेगा कि आज से 15 साल के बाद या 20 साल के बाद मेरे पास कितना पैसा होना चाहिए। तीसरा बेनिफिट दोस्तों, तीसरा आपको क्या सोचना है पॉलिसी लेते समय, तीसरा आपको ध्यान रखना है डेथ होने पर कुछ पैसा तुरंत मिल जाए। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि अगर फादर ने बच्चे के फ्यूचर के लिए प्लान लिया है, एक फादर है, उसने सोचा कि मेरा बच्चा जब बड़ा होगा तो बच्चे को 20 लाख 21 लाख रुपए मिलने चाहिए ताकि बच्चे की पढ़ाई सही तरीके से हो जाए, ये उसने सोच के प्लान लिया है। लेकिन कल अगर फादर की डेथ हो जाती है तो परिवार की सोर्स ऑफ इनकम थी वो तुरंत बंद हो गई। परिवार को सबसे ज़्यादा ज़रूरत किसकी पड़ेगी? पैसे की पड़ेगी। देखिए, आदमी की कमी कोई पूरी नहीं कर सकता है, लेकिन आदमी के जाने के बाद सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत पड़ती है फैमिली को वो फाइनेंशियल सपोर्ट की पड़ती है। और दोस्तों, फाइनेंशियल सपोर्ट कोई किसी की मदद नहीं करता है इस दुनिया में, ना कोई भाई करता है, ना कोई दोस्त करता है, ना कोई रिश्तेदार करता है, कोई किसी की मदद नहीं करता है, सिर्फ काम आती है इंश्योरेंस पॉलिसी। तो अगर आप पॉलिसी लें तो ऐसी पॉलिसी लें ताकि कल अगर भगवान ना करे कोई मिसहैपनिंग फादर के साथ हो भी जाए तो तुरंत फैमिली को फाइनेंशियल सपोर्ट के लिए कुछ पैसा मिले। जैसे एलआईसी की एक पॉलिसी है जीवन लक्ष्य। जीवन लक्ष्य पॉलिसी में अगर राइडर लिया हुआ है, टर्म राइडर लिया हुआ है अगर, और 10 लाख का टर्म राइडर है, तो उस केस में अगर पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है तो परिवार को 10 लाख रुपए तुरंत मिल जाता है डेथ होने के समय पर। और अगर एक्सीडेंटल डेथ होती है तो एक्सीडेंटल पर 20 लाख रुपए मिल जाता है और आगे के सारे प्रीमियम माफ हो जाते हैं। और एलआईसी हर साल सम एश्योर्ड का 10% यानी कि 1 लाख रुपए हर साल बच्चे की पढ़ाई के लिए पे करती जाएगी मैच्योरिटी तक, जब तक पॉलिसी चलेगी तब तक, और उसके बाद पूरा मैच्योरिटी अमाउंट भी मिल जाएगा। तो आप जब भी कोई पॉलिसी लें तो हमेशा ध्यान रखें, ऐसी पॉलिसी लें कि कल अगर कोई ऐसी सिचुएशन आ भी जाए, अगर फादर के साथ में कुछ मिसहैपनिंग हो भी जाए तो परिवार को किसी के सामने हाथ ना फैलाना पड़े, क्योंकि सुख के सब है साथी, दुख में ना कोई। आज सुख के समय पर आपको लग रहा है कि आपके साथ तो ये भी है वो भी है, हर कोई आपके परिवार के साथ है, आपके साथ है, लेकिन दोस्तों जब दुख की घड़ी आती है कोई किसी का साथ नहीं देता है। तो ऐसी पॉलिसी लें जिसमें तुरंत आपके परिवार को कुछ फाइनेंशियल सपोर्ट मिल पाए। और साथ-साथ आपको एक ध्यान और रखना है, ऐसा कोई प्लान लें जिसमें हर साल बच्चे की पढ़ाई के लिए कुछ इनकम मिलती रहे। जैसा मैंने आपको बताया एलआईसी जीवन लक्ष्य में ये बेनिफिट है, बाकी और भी पॉलिसी हैं जिसमें हर साल इनकम के तौर पे पैसा मिलता रहता है।
अगला पॉइंट दोस्तों आपको जो ध्यान रखना है वो ध्यान रखना है, जो भी पॉलिसी होल्डर पॉलिसी लेते हैं अपने बच्चे के फ्यूचर के लिए, आप एक सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं कि आप प्रीमियम टाइम पर पे नहीं करते हैं। ये मैंने ऑब्जर्व किया है, बहुत सारे लोगों से मैं मिला हूं। अगर ड्यू डेट 30 तारीख है तो हम प्रीमियम देना ही भूल जाते हैं, प्रीमियम देते ही नहीं है। एक महीना दो महीने तक प्री पॉलिसी को ऐसे ही पड़े रखते हैं, पॉलिसी को स्टार्ट ही नहीं करते हैं। पॉलिसी आपकी है, पॉलिसी चल रही है, लैप्स नहीं हुई है पॉलिसी, लेकिन आपने प्रीमियम पे नहीं किया है। जरा सोचिए कि अगर उस पीरियड के बीच में पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है तो कंपनी क्लेम कैसे देगी, क्योंकि आपने तो प्रीमियम पे नहीं किया है। यही रीजन है कि क्लेम रिजेक्ट हो जाता है, फिर बोलते हैं कि कंपनी ने तो क्लेम नहीं दिया है। अपना प्रीमियम, चाहे वो आपका गाड़ी का इंश्योरेंस हो, चाहे वो आपका हेल्थ इंश्योरेंस हो, चाहे वो आपका lifeinsurance हो, अपना प्रीमियम हमेशा टाइम पर पे करें। 30 तारीख आपकी ड्यू डेट है तो 30 तारीख को आप किसी भी कीमत पर अपना प्रीमियम पे कर दीजिए, या 30 तारीख से पहले भी आप प्रीमियम पे कर सकते हैं। तो कल अगर कोई ऐसी घटना हो भी जाती है तब भी कोई घबराने वाली बात नहीं है, पूरा क्लेम कंपनी देगी। अब बात करते हैं कि एलआईसी के पास में ऐसी कौन सी पॉलिसी है जो newborn baby के लिए ली जा सकती है। जैसा मैं आपको पहले बता चुका था कि दो तरीके की पॉलिसी होती है, एक होती है जिसमें बच्चे का इंश्योरेंस कवर होता है और एक होती है जिसमें बच्चा बेनिफिशियरी होता है और फादर का इंश्योरेंस कवर होता है। तो पहले हम बात करते हैं वो पॉलिसी जिसमें बच्चे का इंश्योरेंस कवर होता है और वो एलआईसी की चिल्ड्रन मनी बैक प्लान। एलआईसी का चिल्ड्रन मनी बैक प्लान जिसमें lifeinsurance कवर बच्चे का होता है, ना कि फादर का होता है। प्रपोजर फादर होते हैं, साथ में आप प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर ले सकते हो। इसका मतलब ये होता है कि अगर पॉलिसी पीरियड के बीच में फादर के साथ में कुछ मिसहैपनिंग हो जाती है तो प्रीमियम आगे के सारे माफ हो जाएंगे, कोई प्रीमियम पे नहीं करना पड़ेगा, पॉलिसी कंटिन्यूस चलती रहेगी और जो पैसा मिलना है वो पूरा पैसा मिलता जाएगा। अब इसमें क्या बेनिफिट मिलता है? सबसे पहले बेनिफिट होता है सर्वाइवल बेनिफिट, यानी कि जैसे जैसे बच्चे की पढ़ाई होती जाएगी उसी के अकॉर्डिंग आपको पैसा मिलता जाएगा। अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं चिल्ड्रन मनी बैक प्लान के बारे में तो आप मुझे कमेंट में करके बताइए, मैं आपको एक सेपरेट वीडियो इस प्लान के बारे में बनाकर दूंगा, LIC children money back plan. दूसरा दोस्तों मैच्योरिटी बेनिफिट, यानी कि जब आपकी पॉलिसी मैच्योर होती है तो मैच्योरिटी पर आपको पूरा लमसम अमाउंट मिल जाता है। और तीसरा होता है डेथ बेनिफिट, यानी कि डेथ होने पर परिवार को पैसा मिलता है। अब इसमें टर्म क्या होती है दोस्तों, देखिए पॉलिसी टर्म क्या होती है। पॉलिसी टर्म डिपेंड करता है बच्चे की एज के ऊपर। अगर बच्चे की एज 5 साल है तो पॉलिसी टर्म 20 साल होगी, यानी कि 25, इसका एक फॉर्मूला है 25 माइनस पॉलिसी टर्म। अगर पॉलिसी टर्म सॉरी 25 माइनस बच्चे की एज, अगर बच्चे की एज 5 साल है तो 25 माइनस 5 इक्वल टू 20, तो पॉलिसी की टर्म 20 ईयर्स होगी। अगर बच्चे की एज 9 साल है तो 25 माइनस 9 इक्वल टू 16, तो 16 साल की पॉलिसी टर्म होगी। अब बात आती है कि L I C children money back plan को किस एज के बच्चे के लिए लिया जा सकता है? देखिए, इसमें मिनिमम एंट्री एज जीरो ईयर है और मैक्सिमम एंट्री एज बारह साल है, यानी कि जीरो ईयर से लेके बारह साल तक के बच्चे के लिए ये पॉलिसी ली जा सकती है और मिनिमम मैच्योरिटी एज 25 ईयर्स है। इसके बारे में मैं ऑलरेडी एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। अगर आप चाहते हैं वीडियो के बारे में जानना तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं कोशिश करूंगा उस वीडियो के बारे में डिस्कस करने की, क्योंकि अगर मैं डिटेल में बताऊंगा तो ये वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगा। दूसरा, हम डिस्कस कर रहे थे ऐसी पॉलिसी जिसमें इंश्योरेंस कवर फादर का होता है, ना कि बच्चे का होता है। देखिए, अभी हम बात कर रहे थे L I C children money back plan जिसमें इंश्योरेंस कवर बच्चे का है। समझिए, अगर बीच में पॉलिसी पीरियड के बीच में फादर की डेथ हो जाती है तो बच्चे को तुरंत तो कुछ पैसा मिलेगा नहीं, क्योंकि इंश्योरेंस कवर बच्चे का है, फादर का नहीं है। बट हाँ, प्रीमियम सारे माफ हो जाएंगे और मैच्योरिटी पर जो मनी बैक मिलना है या जो फुल मैच्योरिटी अमाउंट मिलना है वो पूरा पैसा मिलेगा। लेकिन अगर इन बिटवीन बच्चे की डेथ हो जाती है तो जितना भी इंश्योरेंस का अमाउंट है वो फादर को मिल जाएगा। तो मेरे हिसाब से जो मेरा व्यू है वो ये है कि इस पॉलिसी का कोई खास फ़ायदा नहीं है, क्योंकि हम बच्चे के फ्यूचर के लिए प्लान कर रहे हैं, ना कि हम ये सोच रहे हैं कि कल बच्चे को कुछ हो और फादर को पैसा मिले। इसलिए मैं रिकमेंड करता हूँ एल आई सी जीवन लक्ष्य प्लान। एल आई सी जीवन लक्ष्य प्लान में इंश्योरेंस कवर फादर का होता है, यानी कि अगर पॉलिसी पीरियड के बीच में अगर 25 साल की पॉलिसी है जिसमें आपको 22 साल तक प्रीमियम पे करना पड़ेगा, अगर 25 साल के बीच में कस्टमर ने सम एश्योर्ड 10 लाख का लिया है, कस्टमर की डेथ हो जाती है, यानी कि फादर की डेथ हो जाती है, तो उस केस में अगर कस्टमर ने राइडर लिया हुआ है, टर्म राइडर, तो उस केस में 10 लाख रुपए फैमिली को तुरंत मिल जाएगा जीवन लक्ष्य प्लान में डेथ होने के समय पर, जो चिल्ड्रन मनी बैक प्लान में नहीं मिलेगा। 10 लाख मिलने के बाद पॉलिसी बंद नहीं होगी, पॉलिसी चलती रहेगी, आगे के जितने भी प्रीमियम है वो सारे प्रीमियम भी माफ हो जाएंगे। और एल आई सी हर साल सम एश्योर्ड का 10%, यानी कि 10 लाख का 10%, 1 लाख रुपए हर साल नॉमिनी को पे करती जाएगी मैच्योरिटी तक। ये बेनिफिट भी आपको चिल्ड्रन मनी बैक प्लान में नहीं मिलेगा, ये सिर्फ एल आई सी जीवन लक्ष्य प्लान में मिलेगा। इसके साथ साथ दोस्तों, आगे के सारे प्रीमियम माफ हो गए, हर साल एक रुप-, एक लाख रुपए की इनकम मिलती जा रही है बच्चे की पढ़ाई के लिए। और जब टेन्योर कंप्लीट हो जाएगा तो मैच्योरिटी के समय पर sum assured plus bonus plus final addition bonus भी दिया जाएगा एल आई सी जीवन लक्ष्य प्लान में। कुछ लोग इसको कन्यादान पॉलिसी के नाम से भी जानते हैं। तो मेरा सजेशन ये है कि आप चुनाव करना पॉलिसी का वो आपका काम है, आप कौन सी पॉलिसी का चुनाव करें, लेकिन मेरा काम है आपको सही गाइड करना, आपको सही बताना। आप अगर एडवाइजर हैं अपने कस्टमर को आप भी सही बताएं कि sir children money back plan और जीवन लक्ष्य में ये फ़र्क है। एक में इंश्योरेंस बच्चे का होता है, एक में इंश्योरेंस फादर का होता है, एक में प्रपोजर फादर होता है, एक में बेनिफिशियरी बच्चा होता है, दोनों में बहुत फर्क है। तो आई होप कि आपको आज ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर अभी भी आपके मन में कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं अपने सवाल। मैं कोशिश करूंगा आपके प्रश्न का जवाब देने का कमेंट बॉक्स में। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में। और जो दर्शक हमारी वीडियो पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। और जो दर्शक हमारी वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए। और भूलिएगा नहीं, हर एक संडे रात ठीक नौ बजे मैं अपना यूट्यूब और Facebook लाइव प्रोग्राम लेकर आता हूं, जहां पर आप सभी insuranceadvisor के प्रश्नों का जवाब दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हमारी वीडियो से जुड़ने के लिए। Thank you so much.